तो अलक पुरूश निर्बाण है वाका लिखे नहीं कोई वाका तो वही लिखे जो उनी घरा का होई वड़ी घरा का हुआ तो क्या हुआ तक्त तले का होई शब्द विवे की पार की मेरे सिर माठे का मोर एकन बार आओ रे बारं बार आओ अर एकन बार आओ रे बारं बार आओ सक्स गुरु जी महारा देश माहो जी एकन बार आओ रे बारं बार आओ सत्गुरु जी महारा देश माहो जी बाबा जी महारा ओ देश माहो जी जी बाद वादी जी बादी कर दो कर दो हमने जिसे भी अपना इष्ट मान रखा वो हमारा सद्गुरु हो जाता है चाए हमने बाबा जी को मान रखा हो चाए हनुमान जी को मान रखा हो चाए मैया को मान रखा हो या हमारे जिन से नाम दिक्षा ली है वो सद्गुरु मान रखा हो वो शक्ति रुपी सद्गुरु व कि हमारे अंदर प्रदेश करते हैं तो हमारे अंदर जो अज्ञानता है जो गलत काम करने के हमारे अंदर में मन में जो विकार है वो दूर भागते हैं वो केसे सत्गुरु महारा बादल रे साहिब महारा बादल तरी सत्गुरु महारा बादल रे कोई साहिब महारा बादल वो बादल मैरी बीजली हो जी अर एकन बार आवो रे बारम बार आवो एकन बार आवो गुरुजी बारम बार आवो सत गुरुजी महरा देशे माहोजी साहिब जी महरा ओ देशे माहोजी उस परंशक्ती काशिर्वाद हमारे लिये अपूर्ण है अभुद्पूर्व है जिस प्रकार ये लाइड जल रही है इस तार में करंट है लेकिन हमें दिखाई नहीं देता है भूल में सुगंद है केवल हमको महसुत होती है परंतु वो वो परंपिता परमेश्वर हम सब के आसपास कहीं मोजूद है परंतों में दिखाई नहीं देता उस महसुत किया जा सकता है इसलिए अरे सत्गूर मारा भुलडा रे कोई साहिब मारा भुलडा अरे बाबा मारा भुलडा रे बाबा मारा भुलडा वो भुला मैरी वासना हो जी भुला मैरी वासना हो जी एकन बार आओ गुरुजी बारन बार आओ सत्गूर जी महारा देश माहो जी साहिब जी महारा देश माहो जी करता देश मारा भुला जी पर भुला जी आए बार आओ आओ कर दो कर दो कर दो कर दो अनेक प्रकार के उधान देखकर संतों ने समझाया कि वो सद्गुरु वो ग्यान रुपी दीपक हम सब से अंदर जलना चाहिए और आगे कहा जीवन जोगी बोलिया हो जी और जीवन जोगी बोलिया हो जी एकन बार आवो गुरु जी बारम बार आवो एकन बार आवो सद्गुरु बारम बार आवो सद्गुरु जी महरा देश माँ हो जी साहीब जी महरा सद्गुरु जी महारा बोले सद्गुरु दयाले की जैनो हम सब के माद पिता गुरु देव की